हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका। मेरा नाम है प्रवीण चक्रवर्ती और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं हमारी जो क्वेश्चन की सीरीज चल रही है jssc के जो pgt के जो क्वेश्चन है उनको हम लोग यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, इससे पहले मैंने बहुत सारे और भी क्वेश्चन दिए हुए हैं, I hope कि आपने उनको सारा देखा होगा और वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। देखिए अगले क्वेश्चन जो है हम लोग बढ़ रहे हैं, इस क्वेश्चन में आप देख सकते हैं, अब स्क्रीन पे क्वेश्चन है, एक coil of hundred turns and a radius 1 centimeter is kept coaxially in a long solenoid having 8 turns per centimeter and 5 turns of uh, and 5 centimeter radius. Find the mutual inductance. ठीक है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक कॉयल है जिसमें 100 टर्न्स है और 1 सेंटीमीटर को उसको कोएक्सियली रखा गया है। ठीक है, दूसरे एक जिसे सोलिनॉइड है, ये एक सोलिनॉइड है। ठीक है, इसमें क्या है ध्यान से समझिएगा, इसमें जो है आपके जो नंबर ऑफ टर्न्स दिए हुए हैं वो 8 टर्न्स पर सेंटीमीटर हैं। तो इसको अगर आप 8 टर्न्स पर सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो that means 800 turns per metre है। ओके, और इसकी जो रेडियस है वो जो है वो 5 सेंटीमीटर में है। ठीक इसके अंदर में ध्यान समझिएगा, इसके अंदर में एक हमने और छोटा सा एक कॉयल रखा हुआ, ठीक है, कॉयल रखा हुआ जिसमें टोटल कितने टर्न्स हैं, टोटल टर्न्स जो हैं वो आपका दिया हुआ है 100। ओके, और इस कॉयल की, ठीक है, ये खुद एक कॉयल होगा, उस कॉयल की जो रेडियस है वो है 1 सेंटीमीटर। तो आपसे पूछा गया है म्यूचुअल इंडक्टेंस कितना होगा। ठीक है, तो ये डायरेक्ट आप चाहे तो इसको सॉल्व कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए इसमें क्या है, सॉल्व करने के लिए आपको जो फैक्ट यूज करना है, जो आपके काम का चीज़ है, आपको पता है mutual inductance between the two coils का क्लास ट्वेल्थ की बुक में mu naught N one into N two into pi R square L. ठीक है, अगर हम बात करते हैं, यहाँ ध्यान से समझिएगा, म्यू नॉट तो आपको पता है कितना होता है, four pi into ten to the minus seven, pi R square. यहाँ दो चीज समझिएगा, यहाँ दो रेडियस दिए हुए लेकिन आपको किसको लेना होता है। देखिए कॉयल में जो है ना, बड़े कॉयल के अंदर, ऐसे समझिए डायग्राम, ठीक है, देखिए ध्यान से, यहाँ बड़े कॉयल के अंदर में बड़ा कॉयल है, उसके अंदर में एक छोटा कॉयल है, छोटे कॉयल से ना फ्लक्स पास करेगा, इसलिए छोटे कॉयल की रेडियस हमें लेनी है। ओके, और उसी का लेंथ, इफेक्टिव लेंथ की बात की जा रही है, तो N1 अगर हम उसको लेते हैं, N1 one into L क्या हो जा रहा है, उसकी टोटल नंबर ऑफ टर्न्स हो जा रही है। यानी इस फॉर्मूला को हम अगर चेंज भी करते हैं तो आपका कितना दिखेगा, mu naught N one into L into N two into pi R square, N one into जो आपका दिख रहा है एन वन इंटू एल, वो आपका हो जाएगा mu naught capital N one into N two into pi R square. Mu naught की जो वैल्यू होती है आप जानते हैं four pi into ten to the power minus seven होता है। एन वन जो है नंबर ऑफ टर्न्स आपका हंड्रेड दिया हुआ था, एन टू जो है नंबर ऑफ टर्न्स जो कि एट, एट टर्न्स पर सेंटी, उसको हमने एट हंड्रेड में कन्वर्ट किया था। पाई की वैल्यू है थ्री पॉइंट वन फोर, यहाँ पर भी आप रख सकते हैं, और रेडियस जो है आपका वन सेंटीमीटर यानी ten to the power minus four. जब आप इसे सॉल्व करते हैं तो आप मुझे बताइएगा आंसर क्या होगा।
तो आप मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में कि क्या आंसर होना चाहिए था, ठीक है। चलिए ठीक है, तो आई होप कि आपको ये तरीका पूरा का पूरा समझ में, मैं पूरा सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको सिर्फ तरीका बता रहा हूँ। देखिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, ठीक है। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, ध्यान से हिंदी में है, मेरे लिए भी थोड़ा प्रॉब्लम रहा है इसको समझना, बट मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए थोड़ा सा अच्छा करके बताऊं। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दो, यहाँ पर पूरा अगर क्वेश्चन नहीं भी आया है तो मैं दो सुसंगत स्रोतों को 0.9 मिलीमीटर की दूरी पर रखा गया, ठीक है। दो सोर्सेस हैं, ठीक है, उनको कितना डिस्टेंस पर रखा गया आपस में, 0.9 मिलीमीटर के सेपरेशन पर रखा गया, और उनके फ्रिंजेस को एक मीटर दूरी पर देखा गया। और जैसे मान के चलिए यहाँ से लाइट सोर्स है, यहाँ आपने एक स्क्रीन यहाँ पे प्लेस किया, इनके फ्रिंजेस को कितना सेपरेशन पे महसूस किया गया, वन मीटर, यानी ये आपका डी जो है, इसे अगर हमने स्मॉल डी कहा, ये आपको वन मीटर के सेपरेशन कैपिटल डी है। तो आपको समझ में आ रहा है क्वेश्चन कहाँ से है। इसके बाद क्या कहा गया था कि यदि यह केंद्रीय फ्रिंज से 10 मिलीमीटर की दूरी पर सेकंड डार्क फ्रिंज पैदा करता है, आपने स्क्रीन पे ये सेंट्रल ब्राइट है, सेंट्रल ब्राइट से फर्स्ट डार्क सेकंड डार्क का जो पोजीशन है वो सेंटर से कितना है, 10 मिलीमीटर की दूरी पर है। तो आपको बताना है कि उपयोग किए गए मोनोक्रोमेटिक प्रकाश की तरंग दैर्ध्य, यानी जो लाइट सोर्स यूज कर रहे हैं उसमें जो कोहेरेंट सोर्स का है उसका बेसिकली वेवलेंथ कितना है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आपको ऑप्शंस में एक बार दिखा देता हूँ। Seven point two into ten to power minus five, three point six into ten to power minus five centimetre में है, one point six into ten to power minus five और zero point nine into ten to power minus five centimetre. Okay, तो आप एक बार चाहे तो वीडियो को पॉज करके इसे सॉल्व भी कर सकते हैं। तो देखिए इसके लिए क्या है कि आपको सिंपल पता है Y D S C experiment, ठीक है। Y D S C experiment में आपने पढ़ा होगा कि जो डार्क के लिए कंडीशन होती है, जो डार्क कंडीशन वो होता है two n plus one lambda by two d होता है। चूंकि यहाँ सेकंड डार्क की बात की जा रही है तो एन की वैल्यू अगर टू लेते हैं और इसमें पुट करते हैं तो टू टू या फोर प्लस वन फाइव हो जाएगा, यानी वाई की वैल्यू हो जाएगी फाइव, ओ सॉरी हमने डी लैम्डा आ जाएगा, ठीक है, d lambda by two d आ जाएगा। ओके, ये चीज़ मैंने बताया आपको, क्लियर है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर मैं फिर से करेक्शन करके आपको बता देता हूँ यहाँ से कि y का वैल्यू कितना है, two n plus one d lambda by two d होता है, ठीक है। तो इसका मतलब जब आप इसे सेकंड डार्क के लिए देखना चाहते हो तो five d lambda by two d है। अब समझिए इस क्वेश्चन में कुछ नहीं रह गया, क्वेश्चन यहीं खत्म हो गया। Y की जो वैल्यू है वो है दस मिलीमीटर सेंटर से, d वन मीटर दिया हुआ था, लैम्डा आपको फाइंड आउट करना है और स्मॉल d zero point nine millimetre में, ठीक है। तो ओवरऑल आप चाहे क्वेश्चन को यहाँ से खुद से सॉल्व कर लीजिए, कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए कि किसका आंसर क्या आ सकता है। मैं बार बार बता रहा हूँ, मैं पूरा सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you.